आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से 20 मिनट की मीटिंग में जो डिमांड रखी है, उसे तो मोदी सरकार कर्जा लेकर भी पूरा नहीं कर सकती है। आपको बता दें, द इकोनॉमिक टाइम्स के बड़े खुलासे ने सीएम नीतीश कुमार के पैरों तले भी जमीन खींचने का काम किया है। तो क्या बड़ी खबर निकलकर सामने आई है? पहले आप द इकोनॉमिक टाइम्स की खबर देखिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूं कि जब मोदी से डील नहीं हुई तो कैसे तुरंत नायडू कांग्रेस से मीटिंग करने के लिए पहुंच गए हैं। लेकिन सबसे पहले खबर आप देखिए सबसे बड़े बिजनेस अखबार द इकोनॉमिक टाइम्स की। देखिए, इस खबर में लिखा हुआ है कि Modi top coalition ally Chandrababu Naidu seeks more than one lakh crore hand out. तो आप देख सकते हैं कि एक लाख करोड़ रुपए की डिमांड रख दी गई है। चंद्रबाबू नायडू जब दिल्ली पहुंचे थे तो तभी खबर निकलकर सामने आ गई थी कि अब कुछ बड़ा होने वाला है। लेकिन इतना बड़ा होने वाला है इसकी उम्मीद तो शायद कभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी नहीं की होगी। आपको बता दें कि मोदी ने जहां एक तरफ आनन फानन में मीटिंग बुलाई है, वहीं दूसरी तरफ चंद्रबाबू नायडू ने सबको चौंकाने का काम किया है। ये वो अमाउंट है जो कि मोदी सरकार दे दे चंद्रबाबू नायडू को, ऐसा हो नहीं सकता। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि पहले ही द इकोनॉमिक टाइम्स की खबर निकलकर सामने आई थी कि नीतीश नायडू की डिमांड को पूरा करने के लिए मोदी सरकार बजट में रिवाइव करने की तैयारी में है, यानी कि बजट में चेंजेस करने की तैयारी में है। और अब तो अगर बजट बदल भी दिया जाए तो भी इतना बड़ा अमाउंट एक साथ आंध्र प्रदेश को नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि अगर आंध्र प्रदेश को इतना बड़ा अमाउंट दे दिया गया तो दूसरे राज्यों का क्या करेगी मोदी सरकार, सवाल खड़ा होता है। अब ऐसे हालातों में मैं आपको बता दूं कि खबर निकलकर सामने आई है, दावा यह किया जा रहा है कि नायडू और मोदी के बीच मीटिंग जब हुई है तो बगावत की तैयारी कर ली गई है। तैयारी कर ली गई है कि चंद्रबाबू नायडू को हटाकर NDA की सरकार को चलाया जाए, क्योंकि अगर NDA की बहुमत की बात की जाए तो इनके पास टोटल सीटें होती हैं दो सौ तिरानबे और टीडीपी के पास है 16 सांसद, और दो सौ तिरानबे में से अगर 16 को घटा भी दिया जाए तो भी 277 बचता है और 277 बहुमत से 5 आगे सीटें हैं। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से चंद्रबाबू नायडू को ही झटका देने की तैयारी कर ली गई है, क्योंकि इतना बड़ा अमाउंट आंध्र प्रदेश को देने से बेहतर भारतीय जनता पार्टी के लिए यह होगा कि टीडीपी के सांसदों को ही तोड़ लिया जाए। तो ऐसे हालातों में चंद्रबाबू नायडू को इसकी भनक लग गई है कि यहां पर ना पद मिला है, ना सम्मान मिला है और ना ही स्पेशल पैकेज मिलने वाला है। हालत तो ये हो चुकी है कि टीडीपी को तोड़ तोड़ा भी जा सकता है, टीडीपी के सांसदों से भी डील की जा सकती है।
ऐसे में चंद्रबाबू नायडू आनन फानन में रेवंत रेड्डी से मीटिंग करने के लिए पहुंच गए हैं। जी हां, आपको बता दें कि ठीक एक दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ दिल्ली में मीटिंग हुई है और आज चंद्रबाबू नायडू कांग्रेस नेता, तेलंगाना मुख्यमंत्री और राहुल गांधी के करीबी रेवंत रेड्डी से मुलाकात करने वाले हैं। और ये मुलाकात कांग्रेस की तरफ से इनिशिएट नहीं की गई है, बल्कि मैं आपको बता दूं कि चंद्रबाबू नायडू ने पत्र लिखकर बाकायदा रेवंत रेड्डी से पहले तो समय मांगा कि मैं आपसे मुलाकात करना चाहता हूं, आपके घर पर करना चाहता हूं, 6 जुलाई को करना चाहता हूं। जैसे ही ये चिट्ठी निकलकर सामने आई, मोदी सरकार टेंशन में आ गई। आनन फानन में नायडू को दिल्ली तलब कर लिया गया। अब ऐसे में दिल्ली अकेले नायडू नहीं पहुंचे, आपको बता दें कि रेवंत रेड्डी के साथ पहुंच गए। जहां एक तरफ नायडू ने पीएम मोदी से मीटिंग की है, वहीं दूसरी तरफ रेवंत रेड्डी ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मीटिंग की है। ऐसे में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से चंद्रबाबू नायडू ने कोशिश तो पूरी की कि मोदी सरकार पर दबाव बनाया जाए, लेकिन अब ये दबाव बनता हुआ नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि अगर बातचीत में सब कुछ ठीक हो गया होता तो आज रेवंत रेड्डी के साथ मीटिंग करने का क्या ही मतलब बनता है। खबर देखिए टीवी दिल्ली की, इसमें लिखा भी हुआ है कि रेवंत रेड्डी और चंद्रबाबू नायडू के बीच आज मुलाकात, तमाम मुद्दों पर करेंगे बात। तो क्या बातचीत होने वाली है, आप अंदाजा लगा सकते हैं। अभी जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ 20 मिनट की मीटिंग हुई तो इस मीटिंग को लेकर दावा यह किया जा रहा है कि लंबी चौड़ी लिस्ट चंद्रबाबू नायडू की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को थमा दी गई है। खबर आप देखिए एबीपी की, इसमें लिखा हुआ है कि ना स्पीकर के पद पर चलाई अपनी, ना मांगा कोई बड़ा मंत्री पद। अब 20 मिनट की मुलाकात में चंद्रबाबू नायडू ने पीएम मोदी को थमा दी है अपनी लिस्ट। तो लिस्ट थमा दी गई है, 1 लाख करोड़ रुपए की डिमांड कर दी गई है और ये पहली किश्त है। इसके बाद चंद्रबाबू नायडू कितनी बड़ी बड़ी डिमांड कर सकते हैं, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि आंध्र प्रदेश के प्रोजेक्ट्स को लेकर चंद्रबाबू नायडू लगातार एक एक करके ऐलान करते जा रहे हैं। ऐसे हालातों में मोदी सरकार कितना बुरी तरीके से फंस गई है, आप देख सकते हैं। दबाव बनाया जा रहा है। पहले तो रेवंत रेड्डी को चिट्ठी लिखी और अब आप देख सकते हैं कि नायडू रेवंत रेड्डी के साथ मीटिंग करने के लिए पहुंच गए हैं और वो भी तब पहुंच गए हैं जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ ठीक एक दिन पहले मीटिंग हो चुकी है। अब ऐसे हालातों में इंडिया गठबंधन भी ये समझता है कि किस तरीके से नायडू, नीतीश और भारतीय जनता पार्टी के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। इसीलिए लालू प्रसाद यादव ने बड़ा दावा किया है। आपको बता दें, लालू प्रसाद यादव ने मंच से कह दिया है कि अगस्त में मोदी सरकार गिर जाएगी और ये सरकार कमजोर हो चुकी है। अब अगस्त में इसलिए गिर जाएगी क्योंकि अगस्त में बजट आने वाला है और बजट में अगर नीतीश नायडू को कुछ नहीं मिला तो बड़ी बगावत हो सकती है।
आप देख सकते हैं कि खेला कितना बड़ा चल रहा है। पहले तो सदन के सत्र का इंतजार किया गया, अब जब सदन के सत्र के बाद मीटिंग हो चुकी है तो बजट का इंतजार किया जा रहा है और बजट के बाद ये सरकार टिक जाए ऐसा होना बहुत मुश्किल दिखाई दे रहा है, क्योंकि नीतीश कुमार और नायडू जैसी डिमांड कर रहे हैं उसको पूरा कर पाना मोदी सरकार के बस की बात नहीं दिखाई दे रही है। जहां एक तरफ लालू प्रसाद यादव ने दावा किया है, वहीं दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं sanjay राउत ने ऐलान कर दिया है कि मोदी सरकार जल्द गिरने वाली है।
ये सरकार नहीं चलेगी, हम पहले भी बोल चुके हैं, ये सरकार नहीं चलेगी। राहुल गांधी जी के नेतृत्व में जो तूफान आज भी चल रहा है, जो घटना घट रही है देश में, जिस तरह से मिस्टर नायडू नीतीश कुमार की पार्टी मन ही मन में अस्वस्थ है, मोदी जी ने बहुमत गंवाया है, अब तो वैशाखी के ऊपर बैठे हैं, ये सरकार नहीं चलेगी। मुझे पूरा विश्वास है, लालू जी ने जो कहा है वो ठीक कहा है।
तो सुना आपने, sanjay राउत का कहना है कि ये सरकार नहीं चलेगी, नीतीश नायडू और बीजेपी के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है और लालू प्रसाद यादव ने जो कहा है वो बिल्कुल ठीक कहा है। तो आप देख सकते हैं कि एक एक खबर से अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से जबरदस्त खींचतान मची हुई है, क्योंकि यहां पर मैं आपको बता दूं डिमांड सिर्फ नायडू की तरफ से नहीं की जा रही है बल्कि डिमांड नीतीश कुमार की तरफ से भी की जा रही है। जहां एक तरफ नायडू एक लाख करोड़ रुपए आंध्र प्रदेश के लिए मांग रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार भी एक लाख करोड़ रुपए बिहार के लिए मांग रहे हैं। अब किसको दें किसको ना दें, भारतीय जनता पार्टी इसी फेर में फंसकर रह गई है, क्योंकि अगर इन दोनों राज्यों को सिर्फ दे दिया गया और दूसरे राज्यों को नहीं दिया गया तो बड़ा खेल होने वाला है। तो इन खबरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब एटीएम बन चुके हैं और जब तक ये एटीएम चलेगा तब तक तो सब कुछ ठीक है, लेकिन जैसे ही एटीएम बंद होगा पूरा सिस्टम बिगड़ने वाला है। तो फिलहाल लालू प्रसाद यादव के दावे पर, इस पूरी खबर पर, नायडू नीतीश की डिमांड पर आपको क्या लगता है, क्या बगावत की तैयारी कर ली गई है? क्या अगस्त में मोदी सरकार गिर जाएगी? इस सवाल के जवाब में इस पूरी खबर पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।